Hello friends, this is Ritu and welcome to study more knowledge. तो आज हम बात करने वाले हैं बेसिकली DSSSB का जो नोटिफिकेशन आया है टीजीटी और पीआरटी पोस्ट के लिए। वैसे तो बाकी पोस्ट भी हैं, लेकिन बेसिकली हम बात करेंगे DSSSB के टीजीटी और पीआरटी के लिए कि इन दोनों एग्ज़ाम्स के लिए आपका सिलेबस क्या होने वाला है। तो सिलेबस क्या होगा और Exam Pattern कैसा होगा इसका, मतलब किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ये सब, ये सब के बारे में आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो ये सब जो क्वेश्चंस हैं इनके आंसर आपको इसमें मिलने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। आप मुझे सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे Exam Pattern क्या होना चाहिए, क्या होगा DSSSB का Exam Pattern जो है। तो देखो इसमें जो सिलेक्शन होता है तो वन टीयर एग्जामिनेशन होता है इसके लिए, किसके लिए, पीआरटी और टीजीटी के लिए। कुछ लोग कंफ्यूज होते रहते हैं कि टू, टीयर टू भी होता है इसके लिए, लेकिन ऐसा नहीं है। इन दोनों के लिए टीयर वन ही होता है। टीयर टू होता है पीजीटी की पोस्ट के लिए, जो कि हम बात कर रहे हैं पीआरटी और टीजीटी के लिए। तो इसमें सिर्फ वन टीयर से ही आपका सिलेक्शन हो जाता है और इसमें इंटरव्यू वगैरह भी नहीं होता है। तो सिर्फ एक एग्ज़ामिनेशन आपको देनी है और रिटर्न होती थी पहले ये, और अब ऑनलाइन मोड में होती है। तो एक एग्ज़ाम देना है और उसके लिए अगर आप अच्छे से मेहनत कर लेते हैं तो एक ही अटैम्प्ट में आप सेलेक्ट हो जाते हैं। तो देखो इसमें वन टीयर के लिए कौन-कौन सी पोस्ट के लिए है एग्ज़ाम। एक तो टेक्निकल पोस्ट होती हैं और एक होती हैं टीचिंग पोस्ट। तो इनके लिए क्या होता है, वन टीयर एग्जामिनेशन होता है। पोस्ट कोड भी यहाँ पर दिए हुए हैं। अगर आपको कन्फ्यूज़न होता है तो आपका जो पोस्ट कोड है, आप उसमें जो एडवर्टीज़मेंट आया है उसमें आप पोस्ट कोड के थ्रू चेक कर सकते हैं। तो थर्टी थ्री वाले पोस्ट कोड से लेकर फोर्टी वन पोस्ट कोड तक ये सब के लिए वन टीयर एग्जामिनेशन होगा। और एग्ज़ाम होगा आपका दो घंटे का, जिसमें कि दो सौ क्वेश्चंस होंगे, एमसीक्यूज़ के फॉर्म में होंगे, ये ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे। चार ऑप्शन आपको मिलेंगे, उसमें से आपको एक चूज़ करना होगा। तो जितने क्वेश्चंस होंगे उतने ही मार्क्स का होगा आपका जो भी एग्ज़ाम है। मतलब कि वन क्वेश्चन के लिए वन मार्क आपको मिलेगा। आगे बात करते हैं। तो देखो इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें नेगेटिव मार्किंग भी होती है। तो वन फोर्थ जो पार्ट होगा आपके एक मार्क का, वो आपका डिडक्ट हो जाएगा एक गलत आंसर पर।
तो इतना आपका नेगेटिव मार्किंग है। इसके अलावा देखो क्वालिफाइंग मार्क्स की बात करें कि क्वालिफाइंग मार्क्स कितने होंगे इसमें। देखो क्वालिफाइंग मार्क्स भी इसमें रखे हुए हैं, कितने? फोर्टी परसेंट रखे हुए हैं। तो फोर्टी परसेंट हैं ये जनरल कैटेगरी के लिए। अब जनरल कैटेगरी जैसे कि आप जानते ही हैं, जो दिल्ली वाले लोग हैं वो तो उसमें तो ये कैटेगरीज का बेनिफिट आपको मिलेगा। अगर आप ओबीसी से हैं या एससी एसटी से हैं या आप पीडब्ल्यूडी से हैं, किसी से भी हैं, तो इन कैटेगरीज का आपको फ़ायदा मिलेगा, रिजर्वेशन मिलेगा आपको अगर आप दिल्ली के अंदर के हैं तो, मतलब दिल्ली के अगर आप कह सकते हैं निवासी हैं तो। लेकिन अगर आप दिल्ली से बाहर रहते हैं तो आप सभी जनरल की कैटेगरी में आते हैं और आपके लिए क्या होगा, फोर्टी परसेंट होगा क्वालिफाइंग मार्क्स। और इसमें दो सेक्शन होते हैं, दोनों में ही आपको फोर्टी फोर्टी परसेंट लाना होगा। ऐसा नहीं है कि टोटल एग्जामिनेशन में फोर्टी परसेंट मार्क लाएंगे और आपका हो जाएगा। तो फोर्टी फोर्टी परसेंट आपको ईच सेक्शन में लाना होगा। देखो सेक्शन ए है और सेक्शन बी है, तो दोनों में ही अलग-अलग आपको फोर्टी परसेंट मार्क्स लाने होंगे। तो एक्स सर्विसमैन को भी, ये एक्स सर्विसमैन को पाँच परसेंट रिलैक्सेशन और मिलेगा। इसके अलावा देखो एग्ज़ाम की लैंग्वेज क्या है, कुछ लोग पूछते हैं कि एग्ज़ाम की लैंग्वेज क्या रहेगी। तो एग्ज़ाम, एग्ज़ाम की जो लैंग्वेज रहेगी वो रहेगी बाइलिंगुअल, हिंदी और इंग्लिश में रहेगी। तो जो लैंग्वेज वाला पेपर होगा वो सेम उसी लैंग्वेज में रहेगा, जैसे हिंदी का पेपर है तो हिंदी में ही रहेगा वो, और इंग्लिश लैंग्वेज का है तो इंग्लिश में ही रहेगा। लैंग्वेज वाले पेपर को छोड़कर बाकी सब आपको बाइलिंगुअल मिलेंगे। अब देखो इनके Exam Pattern का अगर हम बात करें तो क्या है, देखो टीजीटी और पीआरटी पोस्ट होती किसके लिए है, पहले तो हमें ये बताया गया है। पीआरटी तो होती है प्राइमरी क्लासेस के लिए, जो आपकी आप जानते ही हैं फर्स्ट टू फिफ्थ होती हैं। इसमें जो प्राइमरी क्लासेस हैं एक्चुअल में फर्स्ट टू एट होती हैं, और टीजीटी जो होती है वो होती है नाइन्थ और एट के लिए, वो सॉरी नाइन्थ और टेंथ के लिए। तो exam is online in nature and consist of 200 questions with maximum marks of 200। मतलब एक मार्क का होगा एक क्वेश्चन, और जो आप सही करेंगे उसके लिए एक मार्क मिलेगा आपको। गलत गलत करते हैं तो पॉइंट टू फाइव मतलब एक नंबर का चौथाई भाग आपका काट लिया जाएगा एक गलत आंसर पर। और ऑनलाइन मोड में आपका होगा ये। अब बात कर लेते हैं सिलेबस की। तो सिलेबस सबसे इम्पोर्टेंट है। अगर आप इसमें क्वालिफाई करना चाहते हैं एक ही बार में इस एग्ज़ाम में, तो देखो इसकी वैकेंसीज बहुत टाइम बाद आती हैं और अब भी कई सालों बाद आई हैं। तो अगर आप सिलेबस को अच्छे से समझ लेंगे तो प्रिपरेशन में काफ़ी आसानी रहेगी। सिलेबस के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करेंगे तो अच्छे से आप तैयारी कर पाएंगे। तो देखो सिलेबस की अगर बात करें तो इसमें दो सेक्शन होते हैं, सेक्शन ए और सेक्शन बी।
सेक्शन ए बटा होता है फाइव पार्ट्स में, जनरल अवेयरनेस, जनरल इंटेलिजेंस या फिर रीजनिंग कह सकते हैं हम इसे। थर्ड नंबर है मैथ्स का, ये अरिथमेटिकल बोल दो या फिर न्यूमेरिकल एबिलिटी, तो मैथ ही बोलेंगे इसे हम। इसके अलावा हिंदी लैंग्वेज है एंड कंप्रीहेंशन। पांचवा है इंग्लिश लैंग्वेज। तो दो लैंग्वेज हैं आपकी इसमें और बाकी ये तीन सेक्शन हैं। तो फाइव सेक्शन में बटा होता है सेक्शन, मतलब फाइव पार्ट्स में बटा है सेक्शन ए। और ये कॉमन होता है टीजीटी और पीआरटी के लिए। तो टीजीटी और पीआरटी के लिए कॉमन रहेगा ये वाला सेक्शन। बाकी जो सेक्शन बी है, सेक्शन बी रहेगा, इसमें जो आपका पोर्शन है वो रहेगा सब्जेक्ट कंसर्न। सब्जेक्ट कंसर्न कौन सा होता है? सब्जेक्ट कंसर्न होगा जो कि आपका ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट है और जिससे आप क्या है कि अप्लाई कर रहे हैं, जिससे आप अप्लाई कर रहे हैं एग्ज़ाम में, वो वाला पोर्शन होगा ये, वो वाला सब्जेक्ट होगा ये सब्जेक्ट कंसर्न में। मान लीजिए आपके पास हिंदी या इंग्लिश सब्जेक्ट है, दोनों में से कोई एक, तो आपको सिर्फ उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे इस सेक्शन में। तो ये भी होगा हंड्रेड मार्क्स का, मतलब जो सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं वो भी हंड्रेड मार्क्स के, और जो ये सेक्शन ए में जो फाइव पार्ट्स हैं ये भी हंड्रेड मार्क्स के। तो ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स के ये ईच पोर्शन होगा आपका। तो जैसे जनरल अवेयरनेस बीस नंबर की होगी और रीजनिंग भी बीस नंबर की होगी, तो हर सेक्शन को इन्होंने बांट दिया है बीस बीस अंकों में। इसको और डिटेल में देख लेते हैं। देखो ये जनरल अवेयरनेस हो गया, ट्वेंटी क्वेश्चन है ट्वेंटी मार्क्स के, और ये रीजनिंग हो गया, ये मैथ हो गया, ये इंग्लिश लैंग्वेज, हिंदी लैंग्वेज और सब्जेक्ट कंसर्न। सब्जेक्ट कंसर्न होगा हंड्रेड मार्क्स का। तो टोटल दो सौ मार्क्स का ये हो जाएगा ये जो भी एग्ज़ाम है। अब अगर डिटेल में सिलेबस देखें, डिटेल में सिलेबस देखो, इनको इनके टॉपिक्स दिए हुए हैं, डिटेल में जो सिलेबस दिया हुआ है। तो कॉमन पेपर है तो सबके लिए टॉपिक सेम ही रहेंगे, टीजीटी और पीआरटी के लिए टॉपिक सेम रहेंगे इसमें। तो जनरल इंग्लिश में ये सब टॉपिक आ जाएंगे। जनरली ग्रामर ही दी हुई है इसमें, जो ग्रामर के का पोर्शन है वही आ जाएगा इसमें। तो जनरल हिंदी में ये सब टॉपिक आ जाएंगे, ये सब टॉपिक आ जाएंगे इसमें।
और ये है जनरल अवेयरनेस, वो जीके जनरल knowledge, general awareness भी बोल सकते हैं, और करंट अफेयर भी इसमें इसी में इंक्लूड होती है। तो ये काफ़ी वास्ट जो है इसका सिलेबस होता है, तो इसमें आपको एम सी क्यूज़ के थ्रू ही तैयारी करनी चाहिए मेरे हिसाब से तो। तो क्योंकि ये काफ़ी बड़ा पोर्शन है, काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स इंक्लूड हैं इसमें। अगर आप इसमें एम सी क्यूज़ के थ्रू प्रिपरेशन करें तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। तो करंट अफेयर्स तो आप लगभग सिक्स टू एट मंथ की प्रिपेयर प्रिपेयर कर लें तो वो काम चल जाएगा। तो एग्ज़ाम से पहले सिक्स टू एट मंथ की आपकी प्रिपेयर होनी चाहिए करंट अफेयर। ये रीजनिंग है, रीजनिंग के टॉपिक हैं ये सभी। और फिर है न्यूमेरिकल एबिलिटी, तो ये सब टॉपिक आ जाएंगे इसमें। अब सेक्शन बी की बात करें, सेक्शन बी में देखो कंसर्न सब्जेक्ट से पूछे जाएंगे, जैसे कि अभी हमने बात करी। तो the concern subject is different for each subject. अब देखो आप अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग सब्जेक्ट रहेगा इसमें, क्योंकि आपका जो भी सब्जेक्ट है आपको उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। लेकिन जो लास्ट वाला जो सेक्शन था सेक्शन ए, वो कॉमन पेपर है, वो सभी का सेम रहेगा। लेकिन ये वाला सेक्शन हर किसी के लिए अलग रहेगा, जिसका जो सब्जेक्ट होगा उसके हिसाब से। तो ये था सिलेबस और Exam Pattern की हमने बात कर ली। तो अगर आपको कोई भी डाउट है, कुछ भी आपका छूट जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं मुझसे। तो सिलेबस के अकॉर्डिंग प्रिपेयर करना बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है। सिलेबस के साथ साथ आप इसके previous years भी करें, और मैं भी अपने चैनल पर प्रीवियस ईयर तो कराऊंगी ही, बाकी अगर पॉसिबल हुआ तो को, आपको कोर्स वाइज भी कराने की कोशिश करूँगी, टॉपिक वाइज भी। बाकी टॉपिक वाइज ही हम previous years भी करेंगे। प्रीवियस ईयर से भी काफ़ी अंदाज़ा हो जाएगा किस तरह का पैटर्न आता है क्वेश्चंस का, डिफ़िकल्टी लेवल क्या होता है। तो हम शुरुआत करेंगे previous years से इसके, और टॉपिक वाइज स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम रीजनिंग या हिंदी लेंगे, उससे स्टार्ट करेंगे। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.